हर दिन एक भिखारी दर्वाजे के पास आकर भीख मांगता था और घर का मालिक हमेशा घर के बाहर आते ही उसे देख कर फिर जाया करता कई बार उसके लिए गालिया भी बगता वो कहता तु जिन्दा ही क्यों है? पूरी जिन्दगी ऐसे ही भीख मांगेगा क्या? धर्ती का बोज क्यों बना बैठा है? और कभी कभी उस भिखारी को गुस्से में वह धक्का भी मार दिया करता इतना कुछ हो जाने के बावजूद भिखारी के मुह से सिर्फ यही निकलता कि भगवान तुम्हारे पापों को माफ करे एक बार सेठ को धन्धे में बड़ा नुकसान होने की खबर मिली सेठ बहुत परेशान था कि तभी उसके दर्वाजे पर वही भिखारी आया गुस्से में अपना आपा खोते हुए सेठ ने उस भिखारी को पत्थर दे मारा पत्थर लगने के कारण भिखारी का सर फूट गया और उसके सर से खून बहने लगा फिर भी दर्थ से कराहते हुए भिखारी ने इतना ही कहा भगवान तुम्हारे पापा को माफ करे भिखारी वहाँ से चला गया सेठ सोच में पड़ गये भिखारी को पत्थर मारा फिर भी उसने सिर्फ प्रार्थना की सेठ का गुस्सा शांत हुआ शेर का मन शांत हुआ भिखारी का रहस्य जानने के लिए सेठ ने भिखारी का पीछा करना शुरू कर दिया भिखारी जहां जहां जाता सेठ उसके पीछे जाता सेठ ने देखा कि कोई उसको खाना देता, कोई उसको मारता, कोई अपमानित करता, तो कोई गाली देता लोग भिखारी के साथ चाहे जैसा व्यवहार करते लेकिन भिखारी सब के लिए एक ही प्रार्थना करता भगवान तुम्हारे पाप माफ करें अब रात होने को आई थी भिखारी अपने घर जाने के लिए लोटा वो अपने घर पहुँच गया लेकिन सेठ अब भी उसका पीछा कर ही रहा था एक पुरानी तूटी हुई खटिया पर एक बूढी औरत लेटी हुई थी काफी कमजोर और बीमार लग रही थी वह भिखारी की पत्नी थी अपने पती को वापस आता देख वह खाट से उठखडी हुई पत्नी ने अपने पती के भीख वाले कटोरे में देखा उसमें सिर्फ आधी बासी रोटी थी उसे देखकर वह बोली आज बस इतना ही मिला और हाँ आपके सिर से खून निकर रहा है ये चोट कैसे लगी बूढा भिखारी बोला आज बस इतना ही मिला किसी ने कुछ दिया ही नहीं सबने गालिया दी और एक नए पत्थर भी फेकना इसी लिए मेरा सर फट गया एक गहरी ठंडी सांस लेकर बूढा भिखारी फिर से बोला यह मेरे ही पापों का फल है तुम्हें याद है चीज जरूरत से ज्यादा थी लेकिन हमने कभी दान नहीं किया और उससे भी बुरा हमने उस अंधे भिखारी के साथ किया जो हमारे द्वार पर भीख मांगने आया करता था बूढी पत्नी की आँखों में आसु आ गए वह बोली हाँ हम उस बेचारे अंधे के साथ बहुत बुरा करते थे उसका अपमान करते थे उसे खाने के लिए रोटी की जगह कागस दिया करते उसका मजाक उड़ाया करते और कभी कभी मारा भी करते मैंने कभी उसको रास्ता नहीं दिखाएं, एक बार मैंने उसके मुह पर मिट्टी भी फेंकी थी और वह हमेशा दुखी होकर यही कहता कि भगवान तुम्हें तुम्हारे किये की सजा देगा भगवान तुम्हारे पापों की सजा जरूर देगा उसका श्राप सच हुआ और हम इस दुख भरी जिन्दगी में आ गए भिखारी बोला, हाँ, उसका श्राप सच हुआ इसलिए मैं किसी को बद्दुआ नहीं देता चाहे कोई मेरे साथ कैसा भी बरताव करें, मैं हमेशा उसके लिए प्रार्थना करता हूँ मैं नहीं चाहता कि कोई भी हमारे जैसे जिन्दगी का अनुभव करें किसी को भी हमारे जैसे दुखों का सामना करना पड़े वो नहीं जानते कि वह कितना बड़ा पाप कर रहे हैं इसलिए अनजाने में हुए पाप की ऐसी सजा किसी को भी मिले मैं नहीं चाहता सेठ वही पर छुपकर यह सारी बाते सुन रहा था, अब उसे सब कुछ समझ में आ गया था धिखारी और उसकी पत्नी ने वह आधी रोटी मिलबाट कर खाएं और भगवान को धन्यवाद बोल कर सो गए अगले दिन बड़ा भिखारी फिर से भीक मांगने गया सेठ के घर के पास जाते हैं, सेठ ने पहले से गरम रोटी या उसके लिए निकाल कर रखी थी, उसे देते हुए सेठ विनमर्ता से बोला माफ कर दीजिये बाबा उसे बहुत बड़ी गलती हो गई बुड़ा भिकारी बोला भगवान तेरा भला करे इतना कहकर वह आगे निकल गया इस कहानी से जो सीख लेने लायक है, वह बड़ी ही सिंपल है कि आदमी चाहे किसी के बारे में बुरा कहे या भला करें, लेकिन भगवान सिर्फ कर्म के हिसाब से उसको फल देता है, क्या हुआ अगर भगवान नहीं दिखता है, लेकिन यह बात बिलकुल सच है, उसके खात में सब का हिसाब बहुत बहुत पक्का होता है, इसलिए जब किसी के लिए कुछ भी करो तो अच्छा ही करो